बच्चों, आप सबका हार्दिक स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। मैं प्रदीप सर आज हम क्लास लेके आए हुए हैं आकांक्षा परीक्षा में पूछे जाने वाले कुछ फिजिक्स के महत्वपूर्ण प्रश्न जो आप लोग के कमेंट से वीडियो अपलोड की जा रही है। तो प्यारे बच्चों, वीडियो के अंत तक बने रहें और सारे क्वेश्चन इसमें से 20 क्वेश्चन आपके साथ शेयर करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन की शुरुआत कर रहे हैं कि मानव नेत्र के किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनते हैं? तो कॉर्निया पर, परितारिका पर, पुतली पर या रेटिना या दृष्टिपटल पर। तो प्यारे बच्चों, अगर इसका आंसर जान रहे हैं तो आप अपना कॉपी कलम को खोलें और आप अपना स्कोर को देखें कि आखिर सही आंसर क्या होगा। प्यारे बच्चों, इसका सही आंसर होगा option number D is right answer. इस क्वेश्चन की बात करें कि तारों के टिमटिमाने की व्याख्या किस सिद्धांत पर आधारित है? अपवर्तन के सिद्धांत पर, प्रकीर्णन के सिद्धांत पर या वर्ण विक्षेपण के सिद्धांत पर या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों, आपके पास चार ऑप्शन है, जल्दी से ऑप्शन को चुनें कि सही आंसर क्या होगा। सो बच्चों, इसके लिए आप आंसर भी चुन लिए होंगे। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अपवर्तन के सिद्धांत पर तारे के टिमटिमाने की व्याख्या के सिद्धांत पर आधारित होती है। इस क्वेश्चन को देख रहे हैं कि नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? तो निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, जरा दूरदर्शिता या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों, आपके पास चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन को जल्दी से चुनें कि सही आंसर क्या होगा। तो आप आंसर भी चुन लिए होंगे। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, दूरदृष्टि इज राइट आंसर। इस क्वेश्चन को देख रहे हैं नेत्र में किसी वस्तु का बना प्रतिबिंब होता है, कैसा होता है? काल्पनिक सीधा या छोटा होता है, काल्पनिक उल्टा तथा बड़ा होता है, या वास्तविक उल्टा तथा छोटा होता है, या वास्तविक उल्टा तथा बड़ा होता है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए बच्चों काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो जल्दी से आप अपना आंसर को चुनें और अंत में बताइए आपका स्कोर क्या रहा। सो बच्चों, इसके लिए सही आंसर होगा option number A is right answer. Sorry, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, क्योंकि नेत्र में किसी वस्तु का बना प्रतिबिंब वास्तविक उल्टा तथा छोटा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि जो नेत्र निकट स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाता उस नेत्र में होता है, क्या होता है? दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष या जरा दूरदृष्टि दोष या वर्णांधता। तो ये चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन को चुनना है कि आखिर आंसर क्या होगा। सो बच्चों, इसके लिए सही आंसर आप चुन लिए होंगे। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, दूरदृष्टि दोष इज राइट आंसर। छह नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तब जो रंग या वर्ण जिसको कहते हैं सबसे अधिक विचलित होता है वह कौन सा है? क्या नीला है, लाल है, बैगनी है या नीला और लाल दोनों है? सो बच्चों, इसके लिए जल्दी से आंसर को चुनें कि सही आंसर क्या होगा। आप आंसर भी चुन लिए होंगे बच्चों। सो करेक्ट आंसर आपके लिए क्या होना चाहिए? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बैगनी is right answer. Next question की बात करें कि अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट की वस्तु को साफ-साफ देख सकने के आंख के गुण को कहते हैं, क्या दूरदर्शिता कहते हैं, समंजन क्षमता कहते हैं या निकट दृष्टि दोष कहते हैं या जरा दूरदर्शिता कहते हैं। सो बच्चों, इसके लिए सही आंसर को बताएं कि सही आंसर क्या होगा। सो बच्चों, इसके लिए सही आंसर आप चुन लिए होंगे। करेक्ट आंसर होगा option number B is right answer. आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि जरा दूरदर्शिता से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? क्या अवतल लेंस से, बायफोकल लेंस से, अपसारी लेंस से या अभिसारी लेंस से? सो बच्चों आपके लिए चार ऑप्शन है, तो जल्दी से चुने आंसर की क्या होती है आपका। तो सही आंसर होगा बच्चों आपका option number B is right answer, क्योंकि जरा दूरदर्शिता से पीड़ित व्यक्ति के लिए बायफोकल लेंस का उपचार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं कि एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए निकट तथा दूर बिंदु क्रमशः क्या होते हैं? तो आपके पास बच्चों चार ऑप्शन है, तो जल्दी से आप ऑप्शन को चुनें कि सही आंसर क्या होगा। सो बच्चों आप आंसर भी चुन लिए होंगे, सो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी एक सौ सॉरी पच्चीस सेंटीमीटर एवं अनंत पर एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए निकट तथा दूर बिंदु को क्रमशः होते हैं। बच्चों इसे जरूर याद रखें, ये बच्चे आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ विभिन्न दूरियों पर की वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकस करने के लिए आंख के लेंस की फोकस दूरी परिवर्तित होती है, पुतली के द्वारा, रेटिना के द्वारा या सिलियरी पेशियों द्वारा या आयरिस के द्वारा। सो प्यारे बच्चों आप बहुत अच्छे हैं, जल्दी से कमेंट करें कि सही आंसर आपका क्या होगा। सो बच्चों इसके लिए सही आंसर आप चुन लिए होंगे, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सिलियरी पेशियों द्वारा विभिन्न प्रकार की दूरियों पर वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकस करने के लिए आंख के लेंस की यही दूरी को निर्धारित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं कि जो नेत्र दूर वस्तु स्थिर वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता है तो उस नेत्र में क्या होता है? क्या दूरदृष्टि दोष होता है या निकट दृष्टि दोष होता है या जरा दृष्टि दोष होता है या वर्णांधता आता है? तो बच्चों ऐसा ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और पूछे जाने वाले हैं। सो बच्चों इसके लिए सही आंसर क्या होगा? सो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी निकट दृष्टि दोष is right answer. Next question की बात करूं कि किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है? सो बच्चों आंसर को बताएं, क्या निकट दृष्टि दोष में या दूर दृष्टि दोष में या जरा दूरदर्शिता में या इनमें से कोई नहीं? सो ये इस तरह से आपकी परीक्षा में बच्चों चार क्वेश्चन में नहीं, एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन को पूछे जाते हैं और सही ऑप्शन को चुनना होता है। सो बच्चों इसके लिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन निकट दृष्टि दोष में प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं तेरह नंबर में कि नेत्र की समंजन क्षमता कम हो जाने से उत्पन्न होती है। बच्चों क्या उत्पन्न होती है? निकट दृष्टि दोष या दूरदृष्टि दोष या जरा दूरदृष्टि दोष या वर्णांधता। तो बच्चों ये तेरह नंबर क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बताएं। सो बच्चों इसके लिए सही आंसर होगा जरा दृष्टि दोष is right answer. Question number fourteen की बात करूं दोस्तों कि चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश प्रतीत होता है कैसा? नीला, उजला, लाल या काला? सो बच्चों ये तो आंसर जान रहे हैं, इसके लिए सही आंसर होगा option number D is right answer. पंद्रह नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं कि श्वेत रंग कितने रंगों के मेल से बना होता है? तीन, चार, पाँच या सात?
सो बच्चों ये तो इसका आंसर तो आप जान रहे हैं, तो जल्दी से आंसर को बताइए ना। सो बच्चों इसके लिए सही आंसर आप दे दिए हैं, करेक्ट आंसर होगा option number D is right answer. प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर 16 की यदि बात करूं कि दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंगदैर्ध्य अधिकतम होता है? क्या बैंगनी, लाल का, नीला का या पीला का? सो बच्चों इसके लिए जल्दी से आंसर बताइए। सो बच्चों आप आंसर भी चुन लिए होंगे, करेक्ट आंसर होगा option number B red is right answer. Question number 17 की यदि बात करूं तो यार बच्चों कि इंद्रधनुष का बनना किस परिघटना पर आधारित है? तो प्रकाश का परावर्तन पर, प्रकाश का अपवर्तन पर या प्रकाश का वर्ण विक्षेपण पर या इनमें से कोई नहीं। सो बच्चों आप जल्दी से आंसर को बताएं। सो बच्चों आप आंसर भी चुन लिए होंगे, करेक्ट आंसर होगा option number C is right answer. Next question को देख रहे हैं, जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को साफ नहीं देख सकता उस नेत्र में होता है दृष्टि दोष होता है, निकट दृष्टि दोष होता है, जरा दृष्टि दोष होता है या वर्णांधता होता है। सो प्यारे बच्चों आप आंसर को जल्दी से बताएं। सो बच्चों इसके लिए सही आंसर होगा option number A is right answer. Question number 19 देख रहे हैं, किसी कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को कहा जाता है। बच्चों क्या कहा जाता है? वायुमंडलीय प्रभाव, किंडल प्रभाव, टिंडल प्रभाव या क्विंटल प्रभाव। सो बच्चों इसके लिए सही आंसर को बताइए। सो बच्चों इसके लिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी टिंडल प्रभाव is right answer. Next question को देख रहे हैं कि सामान्य मानव नेत्र को दूर बिंदु क्या होती है? 25 सेंटीमीटर पर होती है, 25 मिलीमीटर पर होती है या 25 मीटर पर होती है या अनंत पर होती है। सो प्यारे बच्चों इसका आंसर जल्दी से बताएं। सो बच्चों इसके लिए सही आंसर होगा option number D is right answer. Thank you for watching my video.